तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को AAROHI FILMS यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार मैं ऐसा कुछ वीडियो बनाने जा रहा हूं जो कि किसी इंटरव्यू पर मैं रिएक्शन करने वाला हूं। मतलब कि वो इंटरव्यू अपने आप में एक बहुत ही ज़बरदस्त इंटरव्यू है और नेपाली जो इंटरव्यू है या मीडिया जगत है उसमें शायद ही बहुत ही ऐसे कम इंटरव्यू आप सभी को देखने को मिलेगा जिस तरीके का क्वेश्चन और जवाब मिला हुआ है इस इंटरव्यू में, बहुत ही ज़बरदस्त। दरअसल दोस्तों Nepal के एक पार्टी है राष्ट्रीय प्रजातंत्र पार्टी, जिसका प्रवक्ता Nepal के चर्चित पत्रकार जिनका नाम है Rishi Dhamala, उनके शो में आए थे जिस शो का नाम है जनता जान्न चाहन्छ। और उसमें जो सवाल जवाब हुए हैं भाई साहब एकदम से फाड़ डाला है, हिला डाला है और आप सभी को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। चलिए दोस्तों हम लोग वो वीडियो देखते हैं, पूरा वीडियो नहीं देखेंगे क्योंकि थोड़ा-थोड़ा क्लिप है, उन सभी को देखकर आप सभी के सामने कहते हैं कि कैसा है। चलिए आप ही के साथ वीडियो को शुरू करते हैं।
आजको जनता जान्न चाहन्छन् कार्यक्रममा हाम्रो बिचमा राष्ट्रिय प्रजातन्त्र पार्टीका प्रवक्ता Gyanendra Shahi हुनुहुन्छ। तपाईँलाई म जनता जान्न चाहन्छन् कार्यक्रममा स्वागत गर्न चाहन्छु। ज्ञानेन्द्रजी, तपाईँहरू सत्तामा जानुभयो, एक महिना सत्तामा बस्नुभयो, त्यहाँ के के गर्नुभयो, भ्रष्टाचार गर्नुभयो भएन, अनि बाहिरिनुभयो, किन भन्नुहोस् त, के कारण?
हस्, धन्यवाद। फुलको आँखामा फुलै संसार, काँडाको आँखामा काँडै संसार भन्छ। ऋषि दाईको आँखामा भ्रष्टाचार बाहेक अरू केही छ कि जस्तो छैन जस्तो लाग्छ मलाई।
<laughs> भाई गजब बेइज्जती है, गजब। <laughs> प्यार से मतलब कि बेइज्जत किया है Gyanendra Shahi जी ने। चलिए आगे देखते हैं।
होइन, राष्ट्रपतिलाई मानेर सरकारमा जाने, गणतन्त्र Nepal को राष्ट्रपतिलाई स्वीकार्ने, शपथ ग्रहण गर्ने, अनि राष्ट्रपतिको निर्वाचनमा भाग नलिने दोहोरो नीति, द्वैत मनस्थिति।
आज नहाल्ने भयो। अनि अनि यसो भयो, तपाईँ चाहिँ कुन देशको नागरिक हो?
म Nepal को नागरिक, तपाईँ कुन देशको?
यो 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 Nepal कसले बनाएको? Give me answer.
Nepal त नेपाली जनताले बनाएको,
कहिले जनताले कहिले बनाए?
यहाँ धेरै जनताले कुर्बानी गरेका छन्, त्याग गरेका छन्,
Nepal एकी Nepal एकी Nepal एकीकरण
पृथ्वी नारायण शाह बनाया है ना
तपस्या गरेका, सङ्घर्ष गरेका छन्।
Nepal एकीकरण कसले गरेको?
एकीकरण।
एन्सर।
होइन, एकीकरण गर्दैमा पृथ्वीनारायण
तपाईँ एन्सर दिनु,
भाई साहब गिव मी द आंसर, मतलब ये एटीट्यूड है, मज़ेदार है। मतलब वो Rishi Dhamala जी का एक शो शायद और है, और धमला को हमला, लेकिन इस शो में साफ एकदम से उल्टा देखने को मिल रहा है। Rishi Dhamala के ऊपर ही हमला हो रहा है यहाँ पर Gyanendra Shahi के द्वारा।
पृथ्वीनारायण शाहले गर्नुभयो, तर देश बनाउने त को को हो त बताउनुहोस् इतिहास साक्षी यो देशमा तपाईँलाई आज बोल्न सक्ने अधिकार कसले दियो?
एन्सर दिनुहोस् न। हो, तपाईँ आज किन बस्नु भएको छ यो देशमा? नै तपाईँ। किन बस्नु भएको छ? होइन होइन, एकछिन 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 एकछिन, त्यो बोल्ने अधिकार, बोल्ने अधिकारको बारेमा म तपाईँसँग बादमा, होइन होइन, एकछिन एकछिन पर्खनुहोस् न, पहिला मलाई
तपाईँले बोल्न पाउने अधिकार कसले दियो भन्नुहोस् न। गिरिजाप्रसाद कोइरालाले प्रचण्डले दिएको होइन, माधव कुमार Nepal केपी शर्माले दिएको होइन, त्यो कुरा मान्नुहुन्छ नि? तपाईँले आज बोल्न पाउनु भएको छ नि,
यसो गर्नुहोस् न, तपाईँ मात्रै बोल्नुहोस्, म बोल्दिनँ होला है।
होइन? ठ्याक्कै भन्नुहोस् ल।
पहिला उत्तर दिनुहोस् न। यो देश तपाईँले भन्नुभयो नि गणतन्त्र मान्ने, देशमा बस्ने, भोट नहाल्ने भनेर अधिकार भन्ने कुरा गर्नुभयो नि। त्यसो भने त राजाले बनाएको देशमा आज प्रचण्ड किन बस्या, तपाईँ किन बस्या, कट्टर गणतन्त्रवादीहरू किन बसे? देश छोडेर जानु पर्थ्यो त।
सही बात है।
त्यस्तो भन्ने हुन्छ? Nepal को संविधानको दुई हजार बहत्तरको धारा दुई सय चौहत्तरमा के लेखेको छ एकछिन सुन्नुहोस्, कमसेकम यहाँ हेर्नुहोस्। Nepal को सार्वभौमिकता, भौगोलिक अखण्डता, स्वाधीनता र जनतामा निहित सार्वभौम सत्ताको प्रतिकूल हुने गरी यो संविधान संशोधन गर्न सकिने छैन। अरू गणतन्त्र चाहिन्छ कि चाहिँदैन, यो देशमा राष्ट्रपति मान्ने कि नमान्ने भन्ने कुरा पनि Nepal को संविधानभित्र लेखिएको छ।
तर सरकारमा बसेर झन्डा हल्लाएर गणतन्त्रको विरोध गर्न पाइँदैन।
र अनि अर्को कुरा, गणतन्त्रको ठाडो विरोध गर्न पाइन्छ र सदनमा उठेरै बोल्न पाइन्छ कि यो गणतन्त्र खारेज गर्न पाइन्छ।
सदनमा बोल्न पाइएला तर क्याबिनेटमा बोल्न पाइँदैन,
हाम्राले त बोले त,
अरे भाई साहब, भाई साहब, भाई साहब, मतलब जो क्वेश्चन का जवाब जिस एटीट्यूड में दे रहे हैं Gyanendra Shahi, बहुत ही सेटिस्फैक्शन मिल रहा है। दोस्तों आप सभी को कैसा लग रहा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए आगे देखते हैं।
खै के ख्यासे,
गणतन्त्र विरोधी अभिव्यक्ति दिन पाइँदैन।
बोले त, बोले त हाम्रा मन्त्रीले बोले त भनेर के गर्नु, भनेर भनेर भने भनेर के गर्नु, गर्न सक्नुभयो?
प्रधानमन्त्री प्रचण्डले भन्नुभएको होइन, लगाम लगाइदिन्छु, हटाइदिन्छु, राजीनामा दिनुहोस् भने होइन।
प्रचण्डले राजीनामा गर्न सक्नुभयो?
तपाईँहरू आफै सत्ताबाट हट्नुभयो, प्रचण्डलाई हटाउन सक्नु भएन, प्रचण्डले तपाईँलाई बर्खास्त गर्दै हुनुहुन्थ्यो।
होइन, त्यहाँ अगाडि गर्नु पर्थ्यो त गर्ने भए। र अनि अर्को एउटा कुरो, अर्को एउटा कुरो चाहिँ ऋषि धमलाजीलाई म भन्छु, जहिले पनि बोल्न गिर्जाले दिए, प्रचण्डले दिए, गिर्जाले प्रचण्डले दिए भन्नुहुन्छ, भन्नुहुन्छ क्या तपाईँ?
सबैले दिएको हो, जनताको आन्दोलन हो क्या, होइन होइन, गलत।
कहिलेकाहीँ त के लाग्छ भने तपाईँ प्रचण्डको कार्यकर्ता, गिर्जा, गिर्जाको कार्यकर्ता हो कि क्या हो?
भाई मुंह पे बेइज्जत कर रहा है आदमी को, सिर्फ मतलब सामने से कह रहा है कि आप कहीं उनका एजेंट तो नहीं, कार्यकर्ता तो नहीं है। मतलब कि भाई साहब इतने डेडिकेशन, इतने ज़्यादा फार लेवल है Gyanendra Shahi. हर कोई पत्रकार के सामने इस तरीके के लाइव वीडियो में कोई इंसल्ट नहीं कर सकता है। जिस तरीके से अपने सीमा दायरा में रहकर Gyanendra Shahi अच्छे तरीके से ही, लेकिन Rishi Dhamala पर हमला तो जरूर कर रहे हैं, मज़ा आ रहा है। चलिए आगे देखते हैं।
बोल्नै पाइँदैन थियो। आज भनेपछि बोल्न पाइँदैन थियो भने यो अहिले Nepal मा कहलिएका टेलिभिजनहरूको स्थापना कहिले भएको? दुई हजार छयालिसदेखि दुई हजार चौसठीभित्र भएको। Nepal का जति पनि एफएम छन् तिनीहरूको स्थापना कहिले भएको?
हाँ, छियालीस में स्टार्ट हुआ था।
छयालिसभन्दा पछाडि, चौसठीभन्दा अगाडि भएको।
त राजाको शासनमा आएन नि त, राजा सक्रिय हुँदाखेरि संवैधानिक राज संस्था र सक्रिय राज संस्थामा फरक छ।
राजा थिए कि थिएन? राजा थिए कि थिएनन् त्यतिखेर? नै हो, अहिले पनि हामी त्यही मागिरहेछौँ। हो, संवैधानिक राज संस्था माग्दाखेरि तपाईँ जस्ता पत्रकार उफ्रेर के भन्नुहुन्छ भने बोल्न पाइँदैन थियो भन्नुहुन्छ, जनतालाई भरम सर्ने।
भने अहिले एकैछिन हेर्नुहोस् त, बिस्तारै बिस्तारै परिवर्तन हुँदैछन्, जनता यो कुरा बुझ्दैछन्। चौरासीको चुनाव हेर्नुहोस्, राप्रपाले बहुमत ल्याउँछ।
राप्रपाले बहुमत ल्याउँछ, दिउँसै रात पार्ने कुरा गर्नुभयो तपाईँले।
किन तपाईँलाई अचम्म लाग्छ? होइन, यस्तो अचम्म लाग्छ। तपाईँले जीवनमा कहिले पत्रकार हुन्छ सोच्नु भएको थियो?
भाई एक एक क्वेश्चन का तगड़ा जवाब दिया जा रहा है, ईंट का जवाब पत्थर से।
र अर्को एउटा कुरा, जहिले पनि म तपाईँलाई आज कुनै राप्रपा, काङ्ग्रेस, एमाले, माओवादी भन्दा पनि म आज तपाईँसँग एउटा कुरा के भन्न आएको भने तपाईँ जस्ता पत्रकारले यो देश बर्बाद पार्नुभयो,
मुझे पता नहीं चला है कि Rishi Dhamala जी उनको इंटरव्यू के लिए बुलाया था या अपने बेइज्जत कराने के लिए बुलाया था। मतलब कि हर क्वेश्चन का जवाब ज्ञानेंद्र जी इस तरीके से मोड़ के दे रहे हैं और हमला तो हो रहा है धमला जी के ही ऊपर। मतलब ज़बरदस्त भाई, इसे रेलाई कहा जाता है।
यस्तो भ्रम नफैलाउनु।
सक्रिय राष्ट्र संस्थाको कुरा गरिरहेको छु मैले।
सक्रिय राष्ट्र संस्था अहिले कसले मागेको छ यो देशमा? अहिले पनि तपाईँ राष्ट्रपतिको बारेमा जे पाए त्यही बोल्न पाउनुहुन्छ? बोल होइन होइन, आलोचना अहिले अहिले पनि जे पाए त्यही, अहिले पनि राष्ट्रपतिलाई जे मन लाग्यो होइन होइन, राष्ट्रपतिलाई जे पाए नै।
जनताले भनिरहेछ, राष्ट्रपतिको आलोचना गरिरहेछ, अहिले पनि आलोचना गरिरहेछ। जनताको प्रतिनिधि राष्ट्रपति बनेको हो नि त, जनताको छोरो राष्ट्रपति बन्यो।
अनि राजा कसको छोरो हो? गिभ मी एन्सर, राजा कहाँको?
राजा कसको छोरो?
कसको छोरा हो?
इतिहास
नै
गिव मी आंसर।
हेर्नुहोस् न, पृथ्वीनारायण शाहदेखि अहिलेसम्म इतिहास हेर्नुहोस् न तपाईँ।
राजा कसको छोरा हो? होइन, म भन्दैन, राजा कुन देशको नागरिक हो? यो Nepal को छोरो हो राजा। अनि अरूलाई जनताको छोरो, राजा चाहिँ अर्को एलियनबाट आएको।
शायद इसीलिए रवि जी इनको जोकर कहते थे।
तपाईँ पत्रकार हो, म तपाईँलाई आज एउटा क्वेसन सोध्छु। हरेक प्रधानमन्त्री भइसकेपछि तपाईँले कहिले सोध्नु भएको छ तपाईँको प्रधानमन्त्रीको कालमा कतिवटा तपाईँको उद्योग कल कारखाना खोल्नुभयो, कतिवटा तपाईँले रोजगारी सिर्जना गर्नुभयो?
हेर्नुहोस् न, मैले कतिवटा अन्तर्वार्ता ल्याएको छु प्रधानमन्त्रीको, मैले धेरै प्रधानमन्त्रीलाई सोधेको छु, खोइ उद्योग धन्दा,
दिएका छन्? ल दिए दिएका छन् तपाईँलाई कहिले? तपाईँलाई तपाईँलाई दिएका छन्? दिएका छन्?
खोइ विकास, सबभन्दा बढी सोध्ने मान्छे म हो।
हो, व्यवस्था राम्रो,
व्यवस्था खराब होइन, व्यक्ति खराब हो।
झूठ बोला है,
किन व्यवस्था खराब होइन?
सिस्टमलाई तपाईँले छ नि गाली नगर्नुहोस्,
आज आज तपाईँले तपाईँले लगाएको कोट, तपाईँले लगाएको कोट फेर्न पाएको हुँदैन, सरकार फेरिन्छ। अनि यो सिस्टम हो? यस्तो घटिया सिस्टमको काम छ यो देशमा। यो विदेशीको दास बनाएर विदेशीसँग डलर खाएर सिँचाइ गरेको सिस्टम होइन यो। अहिले हेर्नु त के भन्छ, म जान्छु सिस्टमको बर्खिलापै गर्छु, के भयो त?
सिस्टमको बर्खिलाप जान कसैलाई पनि सुहाउने कुरा होइन। त्यसो भए तपाईँ लोकतन्त्र विरुद्ध जानुहुन्छ अब सडकमा।
यो लोकतन्त्र नै होइन त। अनि
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
क्या बात है, क्या बात है, वाह
त्यसो भए तपाईँले उपराष्ट्रपतिको निर्वाचनमा भाग लिने कि नलिने?
के राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दुइटै खारेज हाम्रो लागि, कागलाई बेल
खत्म।
राष्ट्रपति पनि नमान्ने, उपराष्ट्रपतिलाई नमान्ने।
किन यो व्यवस्थामा राष्ट्रपति र उपराष्ट्रपति बन्दैन भने जसको कुनै कामै छैन, विदेशीको गुलाम बाहेक केही होइन। र यो नेपालीको राष्ट्रपति पनि होइन, साझा हुँदैन नि त, यो त दलको राष्ट्रपति हो।
इन्जिनियर पढेर आएपछि सर्टिफिकेट लिनुपर्छ क्या क्वालिफाइडका लागि। अहिले पनि डाक्टर पढेर विभिन्न देशमा आएपछि मेडिकल काउन्सिलले इक्जाम दिन्छ। अनि Nepal मा चाहिँ पत्रकारको इक्जाम ल्याएको कहिले देख्नु भएको छ?
भाई साहब एकदम मूड में ही है <laughs> Gyanendra Shahi जी, एकदम मूड ही शायद मुझे लग रहा है कि बनाकर आए थे कि भाई आज तो रिलाई करना है, रेल देना है, धमला के ऊपर हमला करना है। मतलब कि हर क्वेश्चन को इस तरीके से मोड़कर धमला के ऊपर हमला किया जा रहा है, ज़बरदस्त। और वैसे ही इनको राप्रपा के प्रवक्ता नहीं बनाया गया है, इनको जो बोलने का शैली है वो बहुत ही शानदार मुझे लगा। हालांकि ये जो इंटरव्यू है पूरे 30 से 35 मिनट का है, यहाँ पर सिर्फ क्लिप मैंने दिखाया है आप सभी को। आप सभी को ये क्लिप कैसा लगा और Gyanendra Shahi जी का जो आंसर क्वेश्चन जो जवाब था वो कैसा लगा आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और धमला के ऊपर ये हमला आपको फनी लगा या सच में Nepal के करंट सिनारियो से रिलेट करके आप देखते हो वो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Nepal से रिलेटेड ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक ख्याल रखें अपना और अपने चाहने वालों का। धन्यवाद।